Hello student, welcome to my channel Gyapan Academy. So आज के इस video में हम Class six के पहले चैप्टर, मेरा मतलब food where does it come from शुरू करने वाले हैं, जो आपके NCERT बुक में दिया हुआ है। So let's go to start. Student, तो सबसे पहले हम लोग चैप्टर का नाम लिखेंगे, food where does it come from. ये आपके पहले चैप्टर का नाम है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि Food होता क्या है, जिसको Hindi में कहते हैं भोजन। स्टूडेंट, भोजन हम उसको कहते हैं जो मानव जिंदगी में एक ऊर्जा के फॉर्म में भूमिका निभाता है, यानी कि हर वो चीज़ जो इंसान के द्वारा खाए और पचाए जाते हैं उसे भोजन कहते हैं। और दूसरे शब्दों में हम यह भी कह सकते हैं कि जो इंसान को पोषण संबंधी सहायता प्रदान करता है। पोषण संबंधी सहायता प्रदान करना मतलब जो इंसान के लिए खाने का और पचाने का इस्तेमाल किया जाता है उसे ही हम भोजन कहते हैं। और हम बात करें कि अगर हम भोजन ना करें तो क्या ज़िंदगी संभव है? बिल्कुल नहीं। स्टूडेंट, बिना भोजन के ज़िंदगी संभव है ही नहीं, क्योंकि अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम अपने किसी भी काम को करने के लिए हमें एनर्जी चाहिए होती है। यानी कि हम अगर अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में सुबह से लेकर के जो शाम तक काम करते हैं, ये काम करने की क्षमता कहाँ से आती है? भोजन से आती है। यानी कि हम ऊर्जा के फॉर्म में हम भोजन को लेते हैं, जिससे हमें एनर्जी मिलती है और हमें कार्य करने के लिए सक्षम बनाता है। तो हम यहाँ समझ गए ना कि भोजन क्या होता है, यानी हर वो चीज़ जो इंसान के लिए खाने और पचाने का इस्तेमाल में होता है उसे हम भोजन कहते हैं। चलिए अब इसका हम डिफिनेशन लिख लेते हैं। अगर Food का हम डिफिनेशन लिखें तो कुछ इस तरह होगा, Food is, यहां हम डिफिनेशन को लिख दिए हैं कि Food is that, यानी भोजन वो है which provides, जो प्रदान करता है न्यूट्रिशनल सपोर्ट, पोषण संबंधी सहायता प्रदान करता है, उसे हम क्या कहते हैं? Food कहते हैं। यानी food is that which provides nutritional support, यानी कि भोजन वो चीज होता है जो पोषण संबंधी सहायता प्रदान करता है। फॉर एन ऑर्गेनिज्म, किसको? जीवों के लिए। अरे जीव ही ना भोजन करता है, जिसके अंदर जान होती है, जिसके अंदर प्राण होती है, जो श्वसन करता है, वही तो भोजन करता है ना। तो भोजन उन्हीं लोगों के लिए बनाया गया है। और भोजन जिसको खाने और पीने, खाने और पचाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है उसे भोजन कहते हैं। यहाँ आपको क्लियर हो गई। ये ज़रूरी नहीं है कि जो मैंने डिफिनेशन लिखा हूँ वही डिफिनेशन आप लिखेंगे, आप दूसरे तरह से भी लिख सकते हैं कि यह एक प्रकार की ऊर्जा देने वाली स्रोत है जिससे इंसान की मानव जिंदगी संभव है।
या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि भोजन, भोजन एक प्रकार की मटेरियल है जो इंसान के द्वारा खाए जाते हैं। कई तरीके के आप डिफिनेशन को लिख सकते हैं, बट हम एक अपने तरह से, अपने तरीके से मैं स्टैंडर्ड टाइप ऑफ यहाँ डिफिनेशन को मैं लिख दिया हूँ, आप इसे लिख सकते हैं। अब अगला सवाल है कि where does it come from. Student, यह भोजन आता कहाँ से? ठीक है, ये बात सही है कि भोजन के अगर वैरायटी की बात करें सबसे पहले, तब हम बात करेंगे food where does it come from, यानी फूड वैरायटी की बात करें, फूड वैरायटी की बात करें यानी कि भोजन के प्रकार की बात करें। ठीक है, तो भोजन के प्रकार को अगर हम लिखें तो सीरियल्स, सीरियल्स, वेजिटेबल, यहाँ हम फूड वैरायटी को लिख दिए हैं, यानी कि सीरियल्स पहले नंबर में, दूसरे नंबर में है वेजिटेबल्स, तीसरे नंबर में है मीट, चौथे नंबर में है फ्रूट्स, पांचवें नंबर में है फिशेस एंड छठे नंबर में है डेयरी मिल्क। यानी ये भोजन की प्रकार है, यानी कि ये सब इंसानों के द्वारा खाया और पचाया जाता है। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि ये जो सीरियल्स है, ये जो वेजिटेबल है, ये जो meat, fruit, fishes and dairy milk है, ये सब आते कहाँ से, यानी ये भोजन आते कहाँ से हैं। तो देखिए यहाँ हम बता रहे हैं कि फूड दो जगह से आते हैं, यानी food comes from two sources, यानी कि भोजन जो है दो स्रोतों से आते हैं। कहाँ से? पहला एनिमल से और दूसरा प्लांट से। अब इसमें आप देख सकते हैं कि कौन प्लांट से आता है और कौन एनिमल से आता है। सीधी सी बात है, एनिमल यानी डेयरी मिल्क ये एनिमल से आएगा, फिशेस ये जानवर में चला जाएगा और फ्रूट ये चला जाएगा प्लांट में, और उसके बाद से सीरियल्स जो है, सीरियल्स ये चला जाएगा प्लांट में, वेजिटेबल चला जाएगा प्लांट में, मीट चला जाएगा एनिमल में। यहाँ आप समझ गए ना कि भोजन जो है ना, भोजन दो जगह से आता है, यानी भोजन के दो सोर्सेज हैं, पहला एनिमल और दूसरा प्लांट। अब चलिए हम लोग बात करते हैं अगले topic. Student, food item ingredients और सोर्सेज पढ़ने से पहले, यानी अगले टॉपिक पढ़ने से पहले हम यह भी डिफिनेशन को लिख लें कि where does it come from, यानी भोजन आता कहाँ से। Food where does it come from, क्योंकि ये एग्जाम में आ भी सकते हैं कि भोजन अगर है तो यह आता कहाँ से। तो हम इसका डिफिनेशन लिखेंगे, it comes from animal and plants.
एनिमल्स मीन्स जानवर और प्लांट्स मीन्स पौधा। यानी कि भोजन जो है दो सोर्स से मिलते हैं, यानी कि भोजन का दो स्रोत है, वो है एनिमल्स और दूसरा है प्लांट्स। यानी एनिमल मीन्स जानवर और प्लांट्स मीन्स पौधा। अब चलिए हम अगले टॉपिक को जो पढ़ने वाले हैं वो है फूड आइटम, Food Ingredients और सोर्सेज। यानी यहाँ हम फूड आइटम को लिखेंगे, यहाँ Food Ingredients को लिखेंगे और यहाँ पर सोर्सेज को लिखेंगे। Food items, इंग्रेडिएंट्स सबको बहुवचन में लिख दे रहा है क्योंकि इसमें बहुत सारे, अ, Food items को लिखना है, इसमें बहुत सारे Food Ingredients को लिखना है, बहुत सारे सोर्सेज को लिखना है। Food items को समझने के लिए और Food Ingredients और सोर्सेज को समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लिखेंगे जिससे आपकी कंसेप्ट क्लियर हो जाने वाली है। खीर, खीर एक कंप्लीट फूड है और इस कंप्लीट फूड को हम फूड आइटम के कैटेगरी में रखेंगे। यानी कि जो कंप्लीट फूड होता है उसे हम फूड आइटम की कैटेगरी में रखेंगे। क्या मतलब? जैसे दाल बिल्कुल अगर कंप्लीट है, दाल बन चुका है, तो हम फूड आइटम के कैटेगरी में रखेंगे। ठीक है, इसी तरह हम खीर का जो एग्जाम्पल दिए हैं इससे आपको Food Ingredients क्लियर हो जाने वाली है। अब बात करते हैं कि Food Ingredients होता क्या है। तो स्टूडेंट, जिस सामग्री का इस्तेमाल फूड आइटम को बनाने के लिए, मेरा मतलब एक कंप्लीट फूड तैयार करने के लिए जिस सामग्री का प्रयोग किया जाता है उसे हम Food Ingredients कहते हैं। तो चलिए, वो कौन से सामग्री है, वो कौन से डिफरेंट इंग्रेडिएंट्स है जिसको इकट्ठा करके एक साथ मिलाने के बाद वो फूड आइटम तैयार होता है, यानी खीर तैयार होता है। तो खीर को बनाने के लिए कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स लाने पड़ते हैं? तो पहले नंबर में लिखेंगे मिल्क, दूसरे नंबर में राइस और तीसरे नंबर में शुगर। तो यहाँ क्लियर हो गया ना कि फूड आइटम एक कंप्लीट फूड है और इसको बनाने के लिए जिस सामग्री का इस्तेमाल किया जाता है उसे Food Ingredients कहते हैं। ठीक है ना। अब हम बात करते हैं कि सोर्सेज क्या है। ठीक है ना। तो स्टूडेंट, Food Ingredients जिस चीज से प्राप्त किया जाता है, जिस माध्यम से प्राप्त किया जाता है, ठीक है ना, उसे हम सोर्सेज कहते हैं। मिल्क कहाँ से आता है? एनिमल से आता है, तो हम यहाँ एनिमल लिख देंगे। राइस कहाँ से आता है? प्लांट से आता है, तो यहाँ प्लांट हम लिख देंगे। शुगर कहाँ से आता है? तो प्लांट से आता है। यानी कि मिल्क की प्राप्ति एनिमल से होती है, राइस की प्राप्ति प्लांट से होती है, शुगर की प्राप्ति प्लांट से होती है। तो हम सोर्सेज की जगह पर हम एनिमल, प्लांट, प्लांट लिख देंगे। इस तरीके से और भी हम फूड आइटम को लिख करके उसके इंग्रेडिएंट्स को लिख सकते हैं और उसके सोर्सेज को लिख सकते हैं। तो यहाँ आपको क्लियर हो गया। तो स्टूडेंट आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ मिलेंगे, जैसे कि पढ़ना है कि प्लांट्स के वो कौन से पार्ट हैं जिसको हम लोग खाने के लिए इस्तेमाल में लाते हैं, और स्प्राउटेड सीड क्या होते हैं और हनी बीज क्या होते हैं, ये सारे टॉपिक पर हम लोग अगले वीडियो में बात करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।